Good morning kids, welcome in Hindi class. Take out your Shabda Lekhan book. Page number 22. So kids, आज मैं माम आपको दो वर्ण वाले Shabda की worksheet कराएंगी. So let's start. First of all, we mention the date. 28, 6, 21. C.A. So kids, number one worksheet में आपको इन चित्रों को पहचानना हैं. और इनके नाम इन मिडिल ब्ल्यू लाइन्स में लिखने हैं. So kids, ये किसकी पिक है? ये किसका चित्र है? Yes, fall a fall. तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे? Fall a fall. Like this. अब ये किसकी पिक है? Yes, khat a khat. तो हम यहाँ पर खत खत लिखेंगे. Like this. खत a khat. अब ये किसकी पिक है? Yes, जग जग की. तो हम यहाँ पर जग जग लिखेंगे. So kids, अब ये किसकी पिक है? Yes, घर a घर. तो हम यहाँ पर घर a घर लिखेंगे. Like this. अब ये किसकी पिक है? Yes, बस a bus. अब हम यहाँ पर बस लिखेंगे. अब ये किसकी पिक है? माग मग की. तो हम माग मग भी in middle blue lines में लिखेंगे. Like this. And you write very, very neatly in your book. So kids, second worksheet में हमें चित्रों को उनके नाम से मैच करना है. Okay, so let's start. सबसे पहले कौन सा शाब्द लिखा है? टब और टब. अब टब की पिक कहाँ पर है? यहाँ पर. तो टब को हम टब की पिक से मैच करेंगे. अब नाला नल. नाला नल कहाँ पर है? यह रहा. अब नाला नल को हम नल के नेम से मैच करेंगे. थर्ड वर्ड कौन सा है? बासा बस. तो हम बसा बस को बस की पिक से मैच करेंगे. नाला नल को हम नल की पिक से मैच करेंगे. नेक्स्ट वर्ड कौन सा है? अब नाला नल को हम नल की पिक से मैच करेंगे. अब नेक्स्ट वर्ड है राथा रथ. तो राथा रथ को हम रथ की पिक से मैच करेंगे. नेक्स्ट एस वाका वक. वाका वक को हम वाका वक की पिक से मैच करेंगे. नेक्स्ट एस घरा घर. अब घर की पिक को हम घर से मैच करेंगे. इस तरीके से हम अपनी वर्कशीट को कम्प्लीट करेंगे बाबाई किड्स